नमस्कार, मैं हूं सौरभ श्रीवास्तव। कोरोना वायरस की दूसरी लहर का कहर पूरे देश में देखने को मिला। दूसरी लहर ने देश भर के लाखों परिवारों को जो है प्रभावित किया है, हजारों लोगों की मौत हुई है। ऐसे में दूसरी लहर के पहले जिस तरीके से विशेषज्ञों द्वारा चेतावनी दी गई थी, लेकिन जिस तरीके से शासन और प्रशासन की कमी का नतीजा था कि अस्पतालों में बेड के साथ साथ ऑक्सीजन की कमी के चलते कई लोगों की ज़िंदगी जो है वो चली गई थी। ऐसे में अब विशेषज्ञों द्वारा जब तीसरी लहर की चेतावनी दी जा रही है तो कई एक्सपर्ट जो हैं, कई लोग जो हैं वो लगातार अब ये कह रहे हैं कि अब हमको मजबूती से सामना करना पड़ेगा तीसरी लहर का, क्योंकि अगर तीसरी लहर आती है, जिसमें ये भी कहा जा रहा है कि तीसरी लहर बच्चों को भी प्रभावित करेगी, तो ऐसे में अब हम लोग तैयार रहने की ज़रूरत है, सरकार को भी तैयार रहने की ज़रूरत है। RSS के प्रमुख मोहन भागवत ने भी कहा है कि तीसरी लहर को अब हमको चुनौती की तरह लेना होगा और इसके लिए अब हम सबको साथ मिलकर तैयार करना हो, तैयार रहना होगा, क्योंकि तीसरी लहर आती है अगर, तो अगर हम सब एकजुट होकर साथ में तैयार रहेंगे तो तीसरी लहर का नुकसान भारत के लोगों को नहीं होगा। क्या कुछ कहा RSS प्रमुख मोहन भागवत ने कोरोना वायरस को लेकर के, कोरोना वायरस की तीसरी लहर को लेकर के, आप खुद सुनिए।
जब विपत्ति आती है तो हमारी प्रवृत्ति क्या होती है? हम जानते हैं, हम भारत के लोग हैं, हम जानते हैं कि ये जीवन जरा मरण, जीवन जरा मरण का चक्र चलते रहता है। मनुष्य एक न एक दिन जैसे पुराने कपड़े, मैले कपड़े छोड़कर नए कपड़े बदलता है, वैसे पुराना शरीर निरुपयोगी हो गया, उसको छोड़ देता है, दूसरे जन्म में आगे बढ़ने के लिए नया शरीर धारण करके आता है। ये जानने वाले हम लोग हैं। हमको ये बातें डरा नहीं सकती, निष्क्रिय निराश नहीं बना सकती। ब्रिटेन के पंतप्रधान बने चर्चिल, उसके बाद उनके कार्यालय में उनके टेबल पर एक वाक्य लिखा रहता था। वो वाक्य क्या था? Please understand that there is no pessimism in this office. We are not interested in the possibilities of defeat, they do not exist. हम हार की चर्चा में बिल्कुल रस नहीं रखते, क्योंकि हमारी हार नहीं होने वाली है, हमको जीतना है। संपूर्ण राष्ट्र को अपने उत्साह से, अपने वक्तृत्व से, अपने करने से चर्चिल ने इस मनस्थिति पर खड़ा किया कि चाहे जो हो, हम हारेंगे नहीं, हम शरण नहीं जाएंगे, हम जीतेंगे। और वो जीते, विपरीत परिस्थिति में जीते। उस समय का डाटा अगर फीड करते कंप्यूटर में तो कंप्यूटर कहता कि इंग्लैंड बेचिराग हो जाएगा।
लेकिन लगातार महीना भर दिन रात बम के रेड़ों को झेलकर ब्रिटेन की जनता ने अपने देश को केवल टिकाया नहीं तो उस शत्रु को पूर्ण परास्त किया। ये क्यों हुआ? क्योंकि ये प्रवृत्ति ही ऐसी थी। सामने जो संकट है, जो दुख है, जो अंधकार है, उसको देखकर वो निराश नहीं हुए, उन्होंने उसको एक चुनौती मान लिया। हमको भी ऐसा संकल्प करके इस चुनौती से लड़ना है और संपूर्ण विजय इस पर पाएंगे तब तक सतत प्रयास करते रहना है। संकल्प की दृढ़ता का जैसे महत्व है, वैसे प्रयास के सातत्य का महत्व है। पहली लहर आने के बाद हम सब लोग जरा गफलत में आ गए। क्या जनता, क्या शासन, क्या प्रशासन मालूम था, डॉक्टर लोग इशारा दे रहे थे, फिर भी थोड़े गफलत में आ गए, इसलिए संकट खड़ा हुआ। अब आगे तीसरे लहर की चर्चा कर रहे हैं, तो डरना है क्या उस चर्चा के कारण? डरना नहीं है। अगर वो आती है तो जैसे चट्टान पर टकराकर सागर की लहर चूर चूर होकर वापस लौटती है, वैसे उस आपत्ति को लौटना पड़े, ऐसी तैयारी हमको करनी है। ये प्रवृत्ति चाहिए, उसकी आवश्यकता है और उस दृढ़ता के साथ सतत प्रयास हमको करने हैं।